हेलो क्लास नाइन्थ स्टूडेंट्स चलिए आज हम एक पोएम है आपकी बुक हॉर्न बिल में The Lake Isle of Innisfree इस पोएम को हम करते हैं। पहले ये जान लेते हैं कि इसके पोइट जो हैं वो विलियम बटलर येट्स हैं जो कि एक आयरिश कवि हैं। और उस, इस कविता में उन्होंने क्या क्या बातें आपको बताई हैं, वो पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन में देख लेते हैं। This well known poem explores the poet's longing for peace and tranquility of Innisfree, a place where he sp- spent a lot of time as a boy. ये जो जगह है इनिसफ्री ये यहाँ पर पोएट ने अपने अपना बच अपने बचपन का बहुत सारा वक्त गुजारा है और ये दोबारा से यहाँ आना चाहते हैं ताकि इन्हें शांति मिल सके। चलिए पोएम पढ़ते हैं पहले। I will rise and go now and go to Innisfree मैं उठूँगा और जाऊँगा कहाँ? इनिसफ्री जाऊँगा। इनिसफ्री जगह का नाम है। And a small cabin built there of clay and wattle wattle made nine bean rows will I have there a hive for the honey bee and live alone in the bee loud glade. मैं इनिसफ्री जाऊँगा और वहाँ पर एक छोटा सा कमरा बनाऊँगा जो कि मिट्टी का बना होगा और उसकी क्या है और क्ले और बाँस से बना हुआ एक बाड़ा सा होगा, है ना? बाड़ा जैसे बाउंड्री बोलते हैं, है ना? वो बाउंड्री बनाऊँगा। और वहाँ पर बीन्स के जो लाइन से पौधे लगे हुए होंगे एंड वहाँ पर Beehive भी होगा, यानी कि जो मधुमक्खियों का छत्ता होता है ना वो। और आ, मैं वहाँ रहूँगा अकेले आ, और मधुमक्खियों के साथ उस खुली जगह पे, है ना, जो इनिसफ्री में खुली जगह है जहाँ पर ये का छोटा छोटी सी झोंपड़ी बनाएँगे और उसमें रहेंगे, केबिन बनाएँगे उसमें रहेंगे, ये उसकी उसके बारे में जिक्र कर रहे हैं फर्स्ट पैराग्राफ में। चलिए अब सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। I shall have some peace there, क्योंकि उनको लगता है कि वहाँ पर बहुत उनको शांति मिलने वाली है। For fee peace comes dropping slowly, dropping from the veil of morning to where the cricket sings, these their midnights all glimmer and soon a purple glow, noon a purple glow and evening full of the innate wings. और वहाँ शांति इसलिए मिलेगी कि जब सुबह का पर्दा जब गिर जाता है, शोर शराबा बिल्कुल कम हो जाता है शाम के समय में, तो क्या होता है, झिंगुर की बहुत सारी आवाज़ आती है। शाम को आपने सुना होगा झिंगुर बहुत बोलते हैं, है ना। तो जैसे ही दिन का पर्दा बंद होगा, वैसे ही क्या होगा, ये शांति बहुत धीमे धीमे आएगी। जब पहले आपको झिंगुर की आवाज़ सुनाई देगी, फिर रात में, रात का, का आसमान जो है वो चमकेगा तारों से, है ना? और उसके बाद दोपहर जो है होगी उसकी पर्पल ग्लो, दोपहर का जो पर, पर्पल धूप है वो उस, वो चमकेगा। और फिर शाम होते ही वहाँ पर इनेट, लिनेट नाम की एक पक्षी होती है, वो आसमान में उड़ेगी, आसमान पूरा भरा रहेगा उसके इनेट की, इनेट पक्षियों से, है ना? सारे पक्षी ऊपर आसमान में उड़ते हुए रहेंगे शाम के समय में। नेक्स्ट पैरा, नेक्स्ट स्टैंजा में देखिए, I will arise and go now, मैं उठ, उठकर वहाँ जाऊँगा। For always night and day I hear the lake water lapping with low sound by the shore. और वहाँ जाने पर क्या होगा, मुझे झील के पानी, झील में जो पानी है उसके, उसमें जो लहरें उठती रहेंगी वो क्या होगा, उसके टकराने की आवाज़ आएगी और मैं उसे ध्यान से सुनूँगा। क्योंकि चारों तरफ शांति रहेगी तो आप हर प्रकृति के हर संगीत का मज़ा ले सकते हैं। तो कवि कहता है कि वहाँ जाएगा और फिर क्या होगा, जो लहरें टकराएंगी उसकी आवाज़ को सुनेगा। While I stand on the roadway और ऑन the pavement grey, या तो वो सड़क पर खड़े होकर वो आवाज़ सुनेगा या फिर जो फुटपाथ होता है, है ना, ग्रे कलर के पत्थर लगे रहते हैं फुटपाथ पे, वैसे फुटपाथ पर वो खड़ा होकर इन इस संगीत का, पानी के संगीत का मज़ा लेगा। I hear it in the deep heart's core, और वो दिल से इनकी आवाज़ को सुनेगा और उसका आनंद उठाएगा। तो ये कविता जो है वो कवि की जो एक, एक इच्छा है कि उसे शांत वातावरण मिले, है ना। आपको पता ही है ज़िंदगी बहुत ही अफरा तफरी वाली है, कहीं भी चैन नहीं मिलता लोगों को, है ना, सारे टाइम भाग दौड़ और टेंशन में रहते हैं। वैसे में अगर कवि चाहता है कि उसे एक ऐसी जगह मिले जहाँ उसे शांति मिले, तो स्वाभाविक है कि हम जैसे हर व्यक्ति ये चाहेंगे कि भाई ऐसी जगह मिले जहाँ पर हम शांति से कुछ समय रह सकें। अक्सर घर में भी हम ये बात बोलते हैं ना कि अरे शोर मत मचाओ, थोड़ा शांत रहने दो, थोड़ा घर में शांति रहने दो, है ना। तो कवि की भी ऐसी ही इच्छा है कि वो इनिस्फ्री जाए और शांत वातावरण में रहकर प्रकृति का आनंद उठाए। ठीक है, तो ये तो पोएम है। चलिए अब आगे देखते हैं हम। इमेजेस तो उसने बहुत सारी पोएट ने यूज़ की है, जैसे honey bee first first paragraph में है, वैट सॉरी फ़र्स्ट पैराग्राफ में है लाउड बी लाउड ग्लेड उसके बाद सेकंड पैराग्राफ में है, बहुत सारे हैं। इसके बाद सेकंड पैराग्राफ में देखिए वेल्स ऑफ़ द मॉर्निंग फिर midnight all a glimmer noon a purple glow है ना, बहुत तरह की इमेजेस पोइट ने यूज़ की हैं। अब उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो है इसकी राइम स्कीम। चलिए राइम स्कीम देखते हैं। पहले भी मैं आपको सिखा चुकी हूँ राइम स्कीम कैसे बनाया जाता है। तो राइम स्कीम में सबसे पहले आप लास्ट वर्ड को देखेंगे। लास्ट वर्ड जो है, यहाँ कौन कौन सा है? फ़र्स्ट लाइन में Innisfree, सेकंड वाले में मेड, थर्ड वाले में हनी बी एंड चौथे में फोर्थ लाइन में ग्रेड, ग्लेड। तो आप देखेंगे कि Innisfree और हनी बी ये दोनों एक दूसरे के साथ राइम कर रहे हैं, मेड और ग्लेड एक दूसरे के साथ राइम कर रहा है। तो आप है सो इसका कैसे नामकरण करोगे? मैंने सिखाया था आपको। आपको अगर फर्स्ट लाइन को ए बोलोगे तो ये चूँकि सेकंड लाइन इसके साथ राइम नहीं कर रही है, इसलिए आप इसको नया नाम दे दो बी, ठीक है। तो ए बी हो गया। फिर फर्स्ट लाइन और थर्ड लाइन राइम कर रहा है तो फिर आप इसको ए दो और इसको बी। तो फर्स्ट पैराग्राफ की राइम स्कीम क्या बनी? ए बी ए बी। आप देखिएगा सेम राइम स्कीम को पोइट हर स्टैंजा में फॉलो कर रहा है। देखिए slow glow then sing wings, तो यहाँ भी आप ए बी ए बी दे दीजिए, ठीक है। उसी तरह से डे ग्रे शोर कोर, तो day grey A B A B. तो इस तरह से आप क्या करेंगे कि ये तो मैंने आपको बताया पूरे पूरे पोएम की राइम स्कीम नहीं है, एक सेम राइम स्कीम स्टैंजा की मैं जो बच्चे जो फॉलो कर रहा है पोइट उसको मैं बता रही हूँ। पूरे पोएम की राइम स्कीम आपको लिखने के लिए नहीं आएगा, नहीं आएगा एग्ज़ाम में। अगर एग्ज़ाम में आया भी तो फोर लाइन्स ही आपको आएंगी, एक स्टैंजा ही आएगा, चाहे ये आए चाहे ये आए चाहे तीनों में से कोई भी आए। लेकिन आपको जब भी अगर फोर लाइन्स आएंगे तो आप ए बी ए बी ही राइम स्कीम बनाएंगे, चाहे वो फर्स्ट पैराग्राफ आए, सेकंड पैराग्राफ आए, थर्ड पैराग्राफ आए। तीनों स्टैंजा कभी भी आपके एग्ज़ाम में नहीं आएगा। ये बड़े क्लासेस में होता है कि पूरे पोएम की राइम स्कीम पूछी जाती है। नाइन्थ क्लास में ये चीज़ नहीं पूछी जाएगी, इसलिए इसके लिए घबराने की कोई बात नहीं है कि मैडम ने तो सब में ए बी ए बी बता दिया जबकि वर्ड्स अलग अलग हैं, ऐसा नहीं है। तो आप, मैं आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ कि एक एक पैराग्राफ ही आएगा, अगर एक एक स्टैंजा ही आएगा और वहाँ पर आप जो लाइन आएगी, चाहे ये स्टैंजा आ जाए, ये स्टैंजा आ जाए, फर्स्ट स्टैंजा आए, कोई भी आ जाए, आप वहाँ पर एग्ज़ाम में जो फोर लाइन्स होगी उसका A B A B rhyme scheme बनाओगे। इसी तरह से ध्यान से लास्ट वर्ड को पढ़ के, ठीक है।
पोइट का नाम दोबारा से आप मैं बता देती हूँ, इनका नाम विलियम बटलर येट्स है और ये एक आयरिश पोइट हैं, ठीक है। कई बार एग्ज़ाम में पोइट का नाम भी पूछते हैं, पोएम का नाम भी पूछते हैं, तो पोएम का नाम पूरे स्पेलिंग के साथ आप अच्छे से याद करेंगे। वीडियो को मुझे लगता है आप वीडियो ज़रूर आपको पसंद आएगा और इसे लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे बच्चे भी इसे पढ़ सकें। Thank you very much.